मलेशिया जहाँ ज्यादा रिस्क, वहाँ ज्यादा पैसा अगर कोई अच्छा सौदा मिले, तो मैं छोड़ता नहीं मैं अपने आप से बहुत प्यार करता हूँ और उसके बाद गणेश भगवान से अब आप सोच रहे होंगे कि गणेश भगवान से ही क्योंकि मेरा नाम ही गणेश है एक और बात, मुझे अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट भी बहुत ज्यादा प्यारी है क्या बात है, बहुत चमक रहा है, नहीं ली है क्या? हाँ, नहीं ली है अरे तो दिखा, अरे वाँ, ये तो मेरा ब्रांड है पर साइज मेरी है साइज का क्या, वो तो कहीं भी फिट हो जाती है मुझे भी फिट होती है किसे मत देना फट जाएगी टीशिट मैंने खरी दिया यार मुझसे कितना प्यार करता है, अभी मेरे तारीफों के पूल बन देगा इसकी तो, ये कभी किसी के बारे में नहीं सोचता इससे बस अपना फाइदा दिखता है, दिमाग की हटा देता है कहा था ना बहुत मैं फोन करता हूँ बहुत बढ़िया शर्ट है यार किसकी उठाई बता जिसके भी उठाई हो, पहले बता तुछे क्या काम है अगर तू कुमार से कहे देगा तो मेरा भी कुछ जुगा देख की लग रहा था तू यही कहने वाला है ना ठंकी कहीं का ए कुमार हाई गनेश यह, अरे मुझे कुछ लोन चाहिए था अरे यार देने वाला फटीजर है, दो पसेंट कम करना वो साथ कह रहा था, मैरे पांच पर डन किया, वो भी तेरे लिए नहीं भाई माँ का ओपरेशन है, इसलिए आप लोग सही सोच रहे हैं मैं थोड़ा तेड़ा आदमी हूँ अगर आप मेरा तेड़ा बन देखना चाहते हैं, तो चलिए फ्लैश बेक में चलते हैं मतलब महेने पर का खर्चा, क्या बात है बच्पन से अपनी बाड़ी पर बहुत खर्चा किया है, आज हुआ सूनले का टाइम है वेट एक ज़्या, वेट एक ज़्या, वेट ज़्या मार दिया है येश! कब गनेकश को ये उसका पुकापला कर सकता है? हहआ! है! है? हाँ! हँड्या, हाँ! हा! कैब बलाए? हम लोगा, हम पीड़ा, हम अवातेन गुना रहा इता है तूर अपर अच्य है माइ फेवरीट स्मेल इन दे वोल्ड पैसा, पैसा, सिर्फ पैसा पैसों के लिए तु हार गया, देखकर अच्छा नहीं लगा, बात गिल्टी फील हो रहा है गिल्टी फील करने की कोई जुरूत नहीं है इन ही पैसों के लिए माने पापा को मिस कर दिया, और मैंने अपनी मा को, तो इन पैसों के लिए मैं हारने को भी तयार हूँ पहले पैसा, फिर दुनिया धरी मतलब तुम्हारा कोई भी नहीं है वापस पुछ तुम अनात हो क्या जिसका रिष्टा इन से हुआ अनात नहीं होता हूँ हूँ लूजर जरुआ टार्व लूजर बागे नहीं पुछ तुमम्हार मैं अंदर सिर्फ पैंसो के लिया हरा था लेकिन बाहर इजद मेरे लिए ज्यादा ज़रूरी है और दोनों मुशे प्यारे हैं सर जी दिवाली का बोनस अडवांस दे रहे हो क्या क्यों पैसे लेकर शराब नुड़ानी है क्या बोनस छोड़ो सैलरी भी नहीं दूगा जाओ चुपचप जाकर काम करो मैंने सब सुन लिया अंकल आप पैसे नहीं गिन पारे हो गया लाइं मैं गिनता हूं आप ही ना पैसे गिनने में कमाने से भी ज्यादा टेम लगाते हो तुम्हारे पिता जी भी इसी अंदाज में नोट गीना करते थे आपको पिता जी की बात करना ज़रूरी था किया तुम्हारे जिसे जिम्यदार इंसान को देखकर उनकी याद तो आहीं जाएगी ना देखी अंगल, अगर वो अपनी जिम्मेदारी चरा भी समझते, तो गाववाले से उधार लेकर परिवार वालों को सड़क पर नहीं लाते, उनके कारण हमारा घार नीला महोने वाला है, पचास लाक रुपए, कहां से लाओ समझ भी नहीं आ रहा है, तुम कभी अपने पिता पागल से नाजसों की लड़ाई में मैं कुँ पड़ूं, यह लो, तुम्हारा हिस्सा, पैसों के पीछे पागल है, क्या यहार, सुनाओ वो क्या कह रहा था, अब बताव मैं क्या करूं, वो तु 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 तुम्हारे बारे में सुन नहीं डिमना नहीं चाहता, नहीं एक काम करने का दिखवा कर रहा है और एक खेल रहा है और इसे लड़कियों से फुरसदी नहीं है कभी नहीं सुद्रेंगे यह गनेश क्या हुआ तु यह चूपचा वीडियो रिकॉर्डिंग क्यों कर रहा है कॉन्फ्यूज्ड है या नॉलिज के लिए पूछ रहा है दोनों ही समझ ले अब टिंगू जब क्लाइंट से मैं पैसे मांगूंगा तो वो पूछेंगी कि तुम अब इंडिया से है ना इसकॉड में सच में पावर है क्या तभी तो इंडिया से आकर मलीशिया में बस गये से बढूरोजा नहीं यह क्योंकि कुछी देर में किशूर के साथ मेरी साथ होगी यह कि औस वादूर तुम्हें टेलिफोन देख रहा है उसमें कॉइन डालो अपना लगत करो और बात करो हैं इंडिया नहीं सोचकर हेल थी दो रुपैसे ज्यादा नहीं काच करवा वो दो रुपे भी मुझे प्यार है विदेश में आकर पता नहीं नहीं क्या हो जाता है तेरे आत में दो और उसके आत में दस कुर्सी कान की नेचा बजाओंगा सही से काम कर तुझा पर क्या हुआ गनेश फोन दे देना उसे अच्छा वो क्यों लोग कहते हैं कर भला सो भला मेरा फोन पब्लिक बहुत नहीं है चल जा अपना काम कर वाई विल्कुल सही जा रहा है दो छोड़के चार कुर्सी चल जा क्या और ले हमेशा डाटता रहता है क्या हुआ तेरे चैरे पर 12 क्यों बज़े गनेश को मैंने एक आइडिया दिया था और उसने डाट दिया तेर अब तक क्यों नहीं आया हुआ पता नहीं कहां पाज गया कि अब अब और मदे उसकी मदद का है अच्छा काला जी का राइट में लगाते है या लेफ पे राइट में राइट में लेट में लेट में फेस पे कंफर्म या फिर काम चुरी कितना कर्फ्यूस्ट है लगता है इसकी भी अब तक शादी नहीं हुए है आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए आप मसूरी से मलेशिया तक आई है आपका किश्वर बस आता ही होगा लगता है ट्राफिक में फस गया है जब तक वो नहीं आ जाता है तब तक मैं हूं न यहाँ पर गनेश लिजे बुला रहे जा वो बुला रहा है कि तुमेरा पत क्यों लवन ने धोका दे दिया या फोन गाम नहीं कर रहा है मुझे सब कुछ पता है ना वो आएगा ना उसका फोन लगेगा एक मिनिट ज़रा हटना देखो दूलान की तरह सजी हुई है समझ में नहीं यहाँ पर आई क्यू है लगता इसे किसे ने अच्छा चूना लगा यह डायलॉग मारना बन कर और जाकर उसके पल्लू में बन जा जलो जलो निकल दाए यहां कि अगरेगे यहां तुनी पीरा अरे आज क्या प्रब्लम हो गई वीकेंड है ए नियम भूल गया है Nerun कष्वी चूनी यह बंड़ आगें आत्या है और में आपकी कसम आपने कशाए daran सी न जो अब बाइश जी अब हमने जो कसम खाई चाहिए जो गंडे तक निभाएंगे विकन्ड कराब मत करो हमारे विकन्ड खराब मत करो आपेशी बढ़ के पिए प्यों अब भी पीने दो कि पीने लगा वो एक ही पैक पिया गया शरीफ जी है बटाए उस शरीफाद में ने दूसरी बॉटल उठा लिए तेरे बाप क्या जाता है अलो अरे मैं कब से तुबरा नंबर ट्राइ कर रहा था अरे यह तो तीसरी भी पी गया अगर मेरी जान मत खा अभी तो जाके कि बटाए यू ज़स्त ट्रेट और वोच ठीक है मा का खाल रखना भाई ऑपरेशन सेक्सेस्फुल रहा मा को डिस्चाइज कर दिया क्रेडिट गोस्तो यू टाइम पैसे दिलवा दिया थैंक्स यह मा की लिए थैंक्स बोले कि कोई ज़रूद नहीं है मां टीक है ना बास का इंतजार करते कर दे उसने फुद को शी लिए यह जहानकर भी मेरे पिटाजी उसे देखने के लिए इसलब में अपना पिटा जिसे नफ्राद कर णा हमार आसमें अपनी मां को नहीं बचा कर ने भचा में इसलिए तू बहुत लगी है कर पांच परसंट मीं मत देना है त आपकर एंजो यह विकेंड गाइज विकेंड को मजा लेते हैं तुम भले हमेरे साथ ना पर हमें भी मत्रों को हम क्वीन स्ट्रीट जाएंगे नहीं थे अर्क बनेंगे हमें पुद्रीपड़ेंगे रख काम हो जाएगा है कि अधिक में खाल को जाए गाल तो सारी मिष्वार्द है यह जो लड़किया है ना वहारे डाप ना यहां लगए यह अपनी लगए यह अपनी बादीफ बात बन जाएगी है आप यह इस प्रेट वाली मेरी जी वाली मेरी जी तब कोई भी चलिए भाइब गारेश किदर गया मुझे क्या पता वह भी अपने ले कोई डूंड रहा होगा अब यह तुछ यहां क्या कर रही है अब यह एक्टिंग करना बन और बता यहां कैसे पहुंची तूछ अब यह तुछ दुनिया में कोई कमी नहीं है बेवो कुंफू की कोई भी किशोर का नाम लेगा तो गाड़ी में चली जाएगी पुरेदा का है उसके नाम की अलावा मुझे कुछ नहीं पता है वो हिंदूस्तानिया और उपर से लड़की है यार इनके लफडों में सीरियस नहीं होने का यहां सिर्फ इंजॉय करने का यह आप कालिउ स्पाव कतार यहां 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 स्वें यहां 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 शरकार यहां एडिते प्रव़電ऄ में यहां तो तो अधर बैट अधर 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 करना है तो इदर आजा मुझे मत बागा मैंने पी रगी है चला आजा वेट मार इदास रहा है अधर हुआ हुआ है अधर? इदskनरस में लूहा है? है कि पाच कुम है? एक मिनुट रुका, सच में गुदने वाली हो पानी घह रहा है, लेकिन कि शुरा आगया तो, वो कभी नहीं आएगा, तुम्हें इतना विश्वास कैसे है, उसने मुझे धोका दिया, इसलिए नहीं चीना, हुआ, हाइट कम है लेकिन बहुत बारी है यह, जिर से आगय है, वन, टू, थ्री, पूर, फाइए, पूरे ट्वंटी फाइए, तोड़ा मुझके ले लेकिन सम्हाद लूंगा, अब तो ना मुपके ना, मुझे लगता है, प्लान भी काम करेगा, है, हेलो टिंगू, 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 टिंग दमनी, कौल, है, सलीम भाहे के अदमेज़ें उलचने के तरी हिम्मत कैसे हुई, आज मुझे सब समझ महा गया है अगर आजमी परत प्वेदा है तो सारी मुल्के मुझे सल गया से गनेश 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 पता है क्या गनेश पेपर में तरफ पोटो चुपा है क्या लिखा है पढ़के सुनाएगा उजे पढ़ना नहीं आता तू पढ़ कालाक्षत बहांस बरादर एक बेसहारा लड़की को एक जाबाज ने बचाया नाटन की बनकर गनेश ना अरे इसी का नाम है एक मिनट रोख लिखा है कि कल रात को गनेश नाम के लड़के ने आत्मात्या कर रहे ही लड़की को अपनी जान पर खेल कर बचाया अरे मजाग नहीं कर रहा हूं यहीं छपाया खुद पढ़ ले एक मिनट मुझे अभी कुछ-कुछ याद आ रहा है हमने कल किसी को पैसे दिये पूरा कैश 10 लाग किस लिए हमने भी वही पूछा था लेकिन तू नहीं माना और लड़की को यहां ले आया है का रहा है हमने क्या किया यार अरे छोड़ों आण तुम लोग को अब लगती है तुम लोग पता है मुझे ज्यादा चड़ती है हां दस लाख रुपए गवा दिये मैंने कहां से हैंके इतने पैसे कौन है यह कौन है यह लड़की किशोर की लवर तेरी तो हट पैसा कौन देगा उसका बाप यह पागलों किया क्या पता नहीं है उसका बाप देगा हर समय यही होता आया है जब इज़्जत पे बात आती है तो हर कोई दुश्मनी भूल जाता है उसी इज़्जत की खातिर तो यह उसे अपना दामाद बना रहे हैं अले सुनो हमारे मालिक इतना इज़्जत दार इस गाव में कोई भी नहीं है सबच गया ना गुलाबी आपको खबर कर दूगा है अभी तक तुम लोग धिंख नहीं है अधिमें भी एसे वह था था उसे मन्जूर नहीं थी ये शादी इसलिए वह अपने आशी के साथ भाग करें उसको ढूनने के लिए हम लोग फागरों की तरफ भटक रहे हैं चिल्ला क्यों रहा है ये बात सबको बताना चाहता है उसके भागने के बावजूद मैंने शादी नहीं रोकी ताकि इस घर की इजद मिट्टी में न मिले और इसलिए मैं इतने दिनों से खुश रहने का दिखावा कर रहा हूं कब तक दिखवा करेंगे कल या परसु तक शादी के मुंड़ब में तो दुलान चाहिए होगी तो आएगी जरूर आएगी उसे आना ही होगा या तो इस घर से डोली उठेगी या फिर यहां से मेरा जनाजा उठेगा उड़ गई तुम चलो चलते हैं तुम इंडिया जा रही हो मैं तुमारे साथ जा रहा हूं अग्द लेखता है फिर से कोई प्लानिंग कर रहा है यह तुम्हारे खरका नमबर है कोई ज्यादू नहीं है इस बुक में लिखा था इसमें मा के बरे में कितना कुछ लिखा पता है तुम्हारी मा को हाट ड़िका है मौत से जूज रही है वो क्या हुआ अभी भी अपने बारे में सूच रही हो तुम्हारे आत्मात्य के फैसले पर ही तुम्हारा प्यार खत्म हो गया है तुम्हारे जिंदा होने की बस अब एक ही बचा है वह है तुम्हारी मां को मिलना नहीं चोगी चलो क्या बात है गनेश भाई सूपब तू रोज ऐसा रहूंगा तो डूब जाओंगा पहले ही दसलाग गवाँ चुकाओं अगर उससे कहता कि दसलाग वह सुन ले के लिए तुशे गावाँ ले जा रहा हूं तो वह चलती क्या नहीं ना इसलिए मां का सेंटिमेंट जगा दि अब है जा ना इंटिया चानी से पहली एक बार मंदिर चले कि यह दूपड़ा किसली है कि यह दूपड़ा किसली है स्कार्व कि शूर का दिया हुआ पहला किफ्ट अच्छा किफ्ट क्याती हो यह तुम्हारे प्यार के निशानी है और तुमने उसे वहां टांग दिया ओसकता है कि वह यहां आजाए आया तो क्या मेरे स्कार्व से उसे बता चलेगा कि मैं यहां आय थी ओफ ओफ तुम्हें लगता इतने सारे कपड़ों में उसे ये कपड़ा दिख जाएगा सुरी में स्काफ दिख जाएगा अगर किशोर सच में मुझसे प्यार करता है तो वो इस मंदिर में ज़रूर आएगा और उसे मेरा स्कार दिखेगा कि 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 कोई है क्या यहां हां यहां मैं हूं भाई इस पंडाल को पीछे लगा दो पीछे तो लगा है तो फिर आगे लगा दो तो वही करवा रहा हूं आप नया क्या बोल रहे हैं पेमेंट मिल चुका है क्या बढ़ा मत कर जाए जब देखो मेरी बेज़ेती करती रहती है क्या मैं बिल्कुल तारीफ के लायक नहीं तुम किस लायक हो मुझे पता है तो क्या सुन रहे हैं चला कर दो नमस्ते श्मीजी नमस्कार कैसे है ठीक तो है यह क्या हुआ कुछ नहीं बस चोटा सा जख्म है आ कुछ खाने को ले आँ पागल है क्या कहीं भी कुछ भी पूछता है क्या बात है संदी जी मैं कुछ समझा नहीं सगाई वाले दिन ये दोनों नहीं आ पाए थे ना कह रहे हैं कि ये दुलहन को देखना चाहते है अब इने क्या कहूं मुझे भी दुलहन को देखने किक्षा है सब उस तरफ रखा इस तरफ कुछ भी नहीं हम खुद तो बैठके खा रहें और मुझे अंदर जाने को कह रहें कोई इज़त ही नहीं है मेरी चीच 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 लक्षमी कविता को बला अरे अंदर होगी तब न बुलाएंगे वह मंदिर गई है तो अपना मुख बंद रखेगा शीवा हाँ बहीता को फोन करके घर पर बोला जी बहीत फोन करने को कह रहे हैं किसके नंबर पर करेगा मोबाइल नंबर तो 10 का होता है लेकिन इसने 11 दबाया बैड वेरी बैड कवीता ये तुम्हारे ससुर्च जी नमस्त करो कैसी हो बेटी बहुत धगए हो चलो आपकी बेटी किसमत वाली है हमारे घर में वो राज करेगी अब हमें निकलना चाहिए हाँ ठीक है चलो को लिए अरे ये भाई साथ कौन है दोस्ते क्या नहीं या लगता है कजिन ब्रदर होगा सही का न एक बात बताओ जिन लोग के पास गाड़िया होती है वो अपनी गाड़ी से मंदिर जाते है न ये टैक्सी से क्यों वापस है बैड है जी मेरी बैड है दीदी बाबी मां का है मां ठीक तो है ना ये ले जाकर सीता के घर पे दे दो ए अर्विन बोलना में फोन करती है मां स्वारी मां मन से गलिती हो गई मां आपको कुछ नहीं हुआ है तु तो यही चाहती थी कि हम मर जाए तुझे तो हमारी जित की कोई फिक्र नहीं थी फिर बाबस क्यों आई है तु आपको कि अब अब मेरी बात तो सुन अब जो दो गया अगर लेड गया ना तो हमेशा के लिए तु लेड हो जाएगा तो तो यार नहीं आपके आपके है यार तेरा मेंने क्या भी घड़ा है और कहता है कि क्या भी घड़ा है अब कॉन सी भाशा में समझाओ उससे मैं वापस ले आया हूँ मेरे भीजे में कुल घुस्ता क्यों नहीं है तो नहीं सुने का तो सर फोड़ दूंगा रुख जाओ तुम लुक जाओ यहां से भाई यह उनसे बात करेंगे मेरे भाई नहीं तुम पर हाथ उठाया इसके लिए माफिचा दो जिस लड़की की दो दिन में शादी होने वाली हाकर वो घर पर ना हो तो जाहिर है गुस्सा तो आएगा हां सही बाद अगर तुम एक मिनट भी देरी से आते हैं तो मैं कहीं का नहीं रहता तुमने जो मुझ पर एहसान किया है उसे मैं कभी नहीं उतार सकता आप चाहे तो उतार सकते हैं आपकी इज़त बचाने में मेरे पूरे दसलाग खर्च हुए हैं आप मुझे दे दीजिए मेरा एहसान उतर जाएगा दसलाग क्या पचास ले लो जब तक शादी नहीं हो जाती अब यह आपकी कैसी शर्त है मलेशिया में मुझे बहुत सारा काम है मुझे जाना होगा तुम हमारे खास मैमान हो तुम्हारे रुखने से मुझे अच्छा लगे सर क्या है नहीं कोई बहाना नहीं ए राजू साहब को कमरा दिखा दो इतना फोर्स कर रहे हैं पचास लाग दे रहे हैं ते रुकना ही पड़ें पैसे उसके मुझे बार कर भगाई है रोक क्यों नहीं दिमाग तो ठिकाने पर है समधी जी ने उसे कविता के साथ देखा है शादी होने तक उसका हमारे साथ रहना ही मुनासिब है अभी जोश से नहीं बोश से काम लोग कोई बात नहीं हलो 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 मलेशिया लव शब ब्रॉथल हाउस तुमने तो सब चुपा लिया तो मैंने किसी को नहीं पताया आपको कैसे पता चलिए एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस तेरे जैसा शातिर उन्हें ब्यकूफ बना सकता है लेकिन इस ब्रम्भा को नहीं कूल हल विल्ट कूल बोल के जा रहें लेकिन यह ब्रम्ह कौन है पूछेगा नहीं देख भाई काम की बाट सुन रोलेक्स घड़ी बनाने वाले के बारे में हर कोई चांदना चाहता है लेकिन उसी घड़ी को रिपेर करने वाले के बारे में कोई पूछता नहीं एक दम वैसे लिग सब्सक्राइब तो कोई और नहीं तूहीं उसका लवर है सर सर आप तो बिल्कुल कमाल हो आप से एक रिक्वेस्ट है क्या है आप यह बत अंकल को बता देंगे नहीं बता सकते बहारी पड़ जाए उन लोगों को अपनी इज़त बहुत प्यारी है सर मेरा रूम आगे है यह मेरा रूम है फिर मेरी मंजिल तुम्हारी मंजिल यहां से स्टेट जाओ कि क्या है हां ऐसे घूर क्यों रही है मेरी वह जैसे तेरी लाइफ कराब हुई है क्या बोल हेलो दस लाख रूपे खर्च की है तेरे उपर वही वसूलने के लिए तुझे यहां लाया हूँ छी ए एक बात तो है तेरी वज़े से मेरा फाइदा हुआ है उनको मैं पसंद आ गया इसलिए वो मुझे पचास नहीं दे रहे है वो इसलिए दे रहे है क्योंकि तुझे ब हुआ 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 है कि मैं अपने लिए नहीं कर रही मा आपकी इसलिए कर लिए हुआ है अप घरपर मौट से जूच रही है ऐसा मुझे बटाकर वो यहां लेकर आगया मा अगर मैंने यह शादी कर ली तो सच में मेरी जिन्दगी बरबाद हो जाईगी मेरी जिन्दगी बरबाद हो क्या आप अपने हाथों से मुझे ये पिला दीजिए ना मैं रहोगी ना आपकी इज़त पर कोई आचाहेगी ठीक है तुझे लगता है यह एक रास्ता बच्चा है कोई बात नहीं बैतर है मैं ही सब्सक्राइब मां अब क्या करें जाओ निकलो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो भाईया जी जो रंगोली बनाए थी मैंने थूख दिया तो मोड़ोनाट बन गया बाहर से लगते हैं ससुर्जी ने बहुत खर्चा किया है चलो अंदर देखते हैं ओए बैड भाईया मैं राइट हो ना विल्कुल भाईया अगर मैं रॉंग भी हुआ थिर भी तुम्झे राइट ही बोलेगा मैं राइट हो ना दमाजी आईए देखो दमाजी आए है अब पाएगा असली मज़ा अरे आप तो यहित के चांद हो गया मामी का प्रेशर है तो इन्हें हमारे पास भी जो मामी आजाओ मामा लगता है आप मुझे देखकर खुश नहीं हुए बहुत खुश हुआ है चलो आजाओ इस तरफ देखिए दामाजी आए हैं हरे आई-आई- और शादी के तैयारी जोरो शोरों से चल रही है मेरी शादी जो है मैं बस अभी आया है इसा तो नहीं क्यूंकि कोई और भी सेटिंग है और यह गुलाबी लगती है मीठी जले भी इसका हलो आइकान है जरा दुकान का पता लगा रहे सो सो रुपय नाम में दूंगा कोई बात नहीं मुझे मुझे मज़ा ही तो लेना है हरे बैर यह तो दिखने में बहुत सुम्दर है यार और मेरी सालियों को तो देख इसे लिए कहते हैं सालियादी घरवार इसका काम तू क्यूं कर रहा है वीडियो शूटिंग से आइडिया मिलता है ना हाउ सुनो भाई लॉट्री में गिफ निकलता है ना येस ये वैसा ही है समझता नहीं है यार वाट अन आइडिया सर जी मैं एक घंटे से ट्राइ कर रहा हूँ मुझे तो सभी सेकेंड हैंड गिफ्ट ही मिल रहा है यार तू पूरी बात समझता नहीं है ऐसा क्या है छोटे जो मैं नहीं समझ पाया जितने लोग लॉट्री खरीते हैं सबको गिफ्ट मिलता है गया नहीं तो बस बैसे ही लेकिन हमें कोशिश करते रहना चाहिए वाट एन आइडिया सर्जी येस ओई केमरा वाले जड़ा पोस्त दो जलता हो ससुर जी उसकी ज़रुवत नहीं आना जना तो लगाई रहेगा वैसे ससुर जी ये लड़का कौन है रिष्टेदार होगा बहार रहता है किसी ने कभी देखा नहीं कहा धाना तुझे चलो मेरी लाज थे और अरेंज मेरेज में दूसरे के लवर से शादी करते हैं है ना तुम मुस्कुरा रहे हो मैं ठीक से समझाता हूँ ये अच्छा हुआ कि कविता मेलेशिया में तुम से मिली अगर अपने लवर किशोर से मिलती तो मेरा क्या होता जानते हो मेरे जासूस कौन है ये बैट और वेरी बैट ग्रदर तुम से एक हैल्प चाहिए तुम ससुर्जी से जाके कह दो कविता और किशोर का प्यार और उसके मलेशिया जाने की बात मुझे किसी तरह पता चल गई है तुम्हें कुछ नहीं होगा कोई सवाल भी नहीं और मेरा काम ही बन जाएगा मेरी तुकोशिश है कि सारी संपथि मैं ही महलब चलो और तुमारे जरीए उमीद करता हूँ तुम मना नहीं करोगे मेरे बच्े तुम्हें चाचा बोलेंगे तुम चाचा होने का फरस अदा करो प्लीज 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 चोड़िये भी क्या फ्लीज फ्लीज कर रहें आप इनके वारे में जानते नहीं क्या ये इन बीलकूल बी मनी में रह ourselves इस एंग लेकर आध यहाँ आप ही मुझे बता आ ए से टीक कहाना कि दोस्ति yht बाद 맞ा मेरे मन में एक सवाल है, तुम्हें ना पैसा चाहिए, ना नाम चाहिए, और ना पावर चाहिए, उसके बाउजों तुम उसे यहां लेकर आए, एक सवाल, मेरी खुशी के लिए, जवाब दो ना या फिर कोई और छोल है या अच्छा हुआ कि कवीता मेलेशिया में तुम से मिली, अगर अपने लवर केशोर से मिलती तो मेरा क्या होता? क्या है, समझ गया, कल सुबाई में मेलेशिया पहुंच रहूंगा, कणफर में वहां आजाओंगा कवीता, तैयार हो जाओ, तुम्हारा पासपोर्ट कहा है? सोनो, हम मेलेशिया जा रहे हैं चलो, तुम्हें नहीं चलना है? कि शोरू से नहीं मिलना चाहती यहाइँ कि तुम्हेरा विश्वा सही था कि शुरा गया है कि मुझे मलीशिया से फोन आए था चाहूं कविता को यहां से ले जाओ तुम देखो तुम्हारी जिंदगी यहां खराब हो जाएगी जो मैं बिल्कुल नहीं चाहती हूं उस अयाश गुंडे के साथ घुट घुट कर जिंदगी गुजारने से अच्छा है तुम चिससे प्यार करती हो उसका साथ निभाव इसके साथ भागने में ही तुम्हारी भलाई है इस घर के इज्जत की परवा तुम मत करो तुम यहां से नहीं गई तो मेरा मरा मुद देखो ली मैं आखरी बार पोच रही हूँ तुम चाह रही हो या नहीं यहां से भाग जाओ और चील अपनी जिन्दगी की जिन्दगी मली को लेकर बाग आए चलो चलती है मली वो शेहर वाला लगका चोड़ी मालकी को लेकर भाग आए लेकर फॉस दिन अगर मेरी बात बाद लेते तो आज गे नौबत्त ही आती देख लिया उसका असली रंग कि शादी सुबह है गाउं वाले जगे उससे पहले कविता को वापस लाओ कि जड़ी चलो ना एक मिनिट मैं तुम मुझे भागा कर ले जारी हो तुम इन रस्तों को नहीं चानते इस भूल भुलाया में कहीं खो जाओगे चुप-चब मेरे साथ चलो ना चलो मेरे बात सुबह तुम मेंसे कोई आवाज नी करेगा इशारे में बात होगी कोई गरबढ़ ना हो ठीक है इस बाहर बहुत थंद पढ़िया वाली है तो जो ठंद में इसके भाई का क्या अल होगा इस मोटे को ठंदी कहा लगती है बाई इसका भाई पतला है तेर भी ठंदी अरे यह तो साब जी की लड़की है ना इतने रात को इस लड़के के साथ कहा जा रही है अरे यह लौट स्टिकर तो यह पर खड़ा है इससे पता चला तो पूरे गाव को पता चल जाएगा शांद्रो अरे वह वह लोग भाग रहे हैं कोई बास नहीं हम धीरे चलेंगे अर हुआ यह तो जाओ ना तो जा रहे हैं हमको बेलकुप समझ रहा है तो बात होने दो करें अरे प्रुप समय है अर्भा यह प्रुप अर्ड़ बात है कि यह दुख बात है क्या हो गया भाई इतनी रात को गूम रहे हूं एसी कोई बात नहीं है चलो पहला लालं कुछ नहीं कर सकते हैं वो तो हमारे बीचे आ रहा है हां यहां आद हो रहा है क्या कर भाई चलते रहो पड़ाई प्वाई यहां से सब लोग बढ़ जाओ रामो काका, रामो काका, कौन है, छोटी मान के आप, आप तो एक हफ्ते में वापस आने वाली थी, वो क्या है न, मुझे लगा था मैं कि शोर के साथ एक हफ्ते में वापस आ जाओंगी, पर ऐसा हुआ नहीं, उसने धोखा दे दिया, तुम बाइक चला लेती हो, ना? तुम कहां ने जा रहे हो, यह तुम्हेरा ससरान है, निकलने के लिए धंदराज की जरूत पड़ेगी, भाइया, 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 वो जाबारी भावी है न, क्या हुआ, फिर भाग गई क्या, अरे तुम यहां कैसे, आई यह तो आप से मिलने आये हैं, आपकी शादी है न, तो मंदिर में पूजा करवनी है, पूजा क्यों? आज पूजा नहीं करोगे, तो कल पचता होगे, कभी ताने मननत मांगी है, ऐसा है क्या, मंदिर कहा है, भाइया, आपकी तो निकल पड़ी, पता ने क्यों, यह तो कुछ गडबड लग रहा है, ए मन्होस, गाड़ी निकल, अरे वो देखिए, नामादगी का सहरा लेकर भागने की कोशिश कर रहा है, एक बात पूछो, ऐसा क्यों है कि तुम हमेशा बेवकूफ बन जाते हो, तुम्हें एक रास की बात बताओ, यह तुम्हारी मदद से मुझे भागाने वाला है, ऐसा नहीं होगा, विशास नहीं ह बागो, चलो, अब मुझे बचाओ, क्या रहे, तुम मुझे धोका लेकर इसे भागा रहा है, एक सोर्दार पंच तो, अरे यह क्या, उसने नामादगी को नीचे किरा दिया, बैड, शेरी बैड, कि शोर था पहले, और अब वो गनेश के साथ है, छे, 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 वो जो प्राइट, क्या क्या एक बालाएट, क्या एक एक प्राइड़ एक है, जलए ऍक दोरुड़ प्राइड़। कर दित दो यह दो कर दो हाँ जट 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 जटाई जटights जट को ह।ार घर जान टमैंटос खब वह undertbert वो करना फोटसे हाल कि अश्याँ करना जयाँ कि अश्याँ कि अश्याँ कि अश्यारा तॉक... ठ रिमा मैं हो... कि अश्याँ तो गड़ेश उसने मत मादो ये तो ठाकुर साब की बेटी है तुम पागल हो दंद्रा से पंगा क्यों लिया तुम्हें पता है उसने मेरे सब क्या किया था इसलिए मैं अच्छी तरह से सबक सिखाना चाहती थी तुम दिखने में जितनी सीधी हो उतनी टेड़ी भी हो जो भी हो लेकिन मैं तुम्हारी तरह बिल्कुल भी सेलफिश नहीं हूँ फ्रेंट्स वो आई तो किसी को नहीं पता चला लेकिन कई तो टेंड़ोरा पीट के हैं कि एक पल में इज़त निलाम हो गई जिसे इतने नाजों से पाला उसमें मुझे कहीं भू दिखाने लाइक नहीं छोड़ा इज़त उतार दी चाहिए चाहिए उसने हमारे घर की इज़त को मिट्टी में बिला दिया है जी करता हुसे जान से मार दूँ मार दे दोनों को मार दे अभी जाओ किशोर अभी तक नहीं आया वो हमसे यहीं मिलने वाला था ना हलो गनेश कहां खो गए हो तुमने उसे बताया था ना मैं उसका इंतिजार कर रही हूं सुरी गविदा मैंने फिर से तुमसे जूट बोला किशोर नहीं आया तुम्हारे लिए धनराज मुझे सही नहीं लगा इससे तो अच्छा है कि तुम किशोर का ही इंतिजार करो और इसलिए मैं तुम्हें जूट बोलकर यहां नाया हूं गट अब मेरा दिल हलका हुगी है पर तुम्हारा जूट मुझे पसंदाया है मैंने कहा था ना तुमसे किशोर यहां जरूर आएगा वो आया था जरा उस तरफ देखो उसी की तरह मैंने भी उसे रिटर्म में एक स्कार्फ दिया था मुझे पता चले कि वो यहां आया था इसलिए उसने वही स्कार्फ यहां बादाय है हम दनों की सोच कितनी मिलती है लगता है बारिश आने वाली है चलाओ सॉरी गनेश मेरी वज़े से तुम्हारी लाइब बहुत डिस्टर्ब हो गई लेकिन तुम नहीं होते तो मैं किशोर से कभी नहीं मिल पाती उसके लिए थैंक्स सॉरी कवित मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ वो क्या है कि किशोर को पता चलेगा कि तुम मेरे साथ रहती हो तो उसे बुरा लगेगा किशोर जब तक नहीं आता तुम सपना के साथ रहो सपना ये कविता है हाई गुड़नाइट बाए गुड़नाइट धुम रहे रहा है की अगेट? पया है कि तुम सोहा मिल ता है किषिए कांठ घू थेख एए ऑफ़का के योले घूनाइट लिए नहीं कमले खॉझिए तुम भीव डहे है भाईया, भाईया, प्लीज, भाईया, प्लीज हेल्प में भाईया, जरा अपनी हालत दे, क्या जुरूत थे उनसे उलजने के, चल-चल, जदी कर भाग नहीं, तो वो लोग छोड़ेंगे नहीं, क्या कर रहे हो यार, मर जाएगा, यार, बच्ची के चांड हो क्या, अब खोर जाओ, मर जाएगा, वो छोड़ दो उसको, कुछ नहीं होगा दूज्या, यह चाता सम्मझ, क्या क्या कर भूभे, तो Jeśli दो बचश कर दोंखेरी, दो भूभ, भूभे, टो भूभे, वोग भूभे, वोड़े तो वोग, वो भूभे, टोड़े, उसे दोheen, भी दोभे, ठूभे! बाइया, आपने मुझे बड़ी मुसीबत से बचा लिया, कोई बात ले, थैंकियो बेरी माइच चलता है यार मैं अगर आज नशे में नहीं होता, तो बेटा तू उपर पहुँच गया होता तू पागल तो नहीं है न, पैसे देकर उनसे पीछा छुड़ा लेना चाहिए था, भाई जान है तो जहान है करिक भाईया, एक नटो किया है ये क्या कर दा है, छुट्टे किंद्रा है तेरा नाम क्या है वे? चिशोर ये मेरी गर्फ्रेंड है, कविता सिंग्ग, क्या नाम मुला? कविता सिंग्ग? क्यों भाईया, क्या आप इसे जानते हैं? क्या है, क्या है, तो इसे जूट क्यों पड़ा है देखो, यहां सब बेवडे पड़े हुए, चलो ड़े, अरे उठना है क्या हुआ, सुबाव शुबाव चड़ाई है गया तुमारी कही बात अब तक गले नहीं उत्री है, तो इसे चड़ा कर रखी है तुमारी कवीता को मलीशिया में बुला कर खुद भाग गया, वह उसका लवर कैसे हो सकते हैं? वह तो अब अगर तेरी गर्फेंड तुझे छोड़ कर चली जाएगी तो तुझे वापस अपनाएगा? तीन महें पहले मैंने तुझे एक टीशिट ली थी, तुझे वापस दी? नहीं ना, तो फिर? वह उससे प्यार करती है, उससे मिल जाएगी तुझे क्या प्राबलम है? वह तेरी लवर कब बनी? तुझे उससे कब प्यार हो गया भाई? ऐसे मुश्किल सवाल मुझे ना पहली बार वो साड़ी में गहनों से सची हुई थी, उसकी नजरे मुझे से कुछ कह रही थी, उसका इशारा मैं समझ गया, उसके बस एक ही लुक ने मुझे खायल कर दिया, तब ही, तब ही मुझे उससे प्यार हो गया, पर्स टाइम, जिन्देगी में पहली बार मुझे उ मुझे बढ़ा लिया, एक बात तो कनफर्म है, उस धनराज और किशोर से अच्छा लड़का, तो मैं हूँ उसके लिए, येस, 100% मैं ही सही हूँ, इसलिए उसे मैं यहां ले आया, कविता को देर ले आया, और उसे रखा कहा है, तेरी गल्फरेंट की रूम में, तो अगर हम किसी का अच्छा करेंगे, तो हमारा भी अच्छा ही होगा, मैंने बहुत हो की बहुत मदद किया है, तो डेफिनिटली मेरे साथ अच्छा ही होगा, रात की शोर को लाई था ना, तो फिर डाउट है, तुम ये गाट क्यों बांद रहे हो, कल पूर्णिमा है ना दीदी, इसलिए गाट बांद रहा हूँ, ये यहां रिवाज है, इस पर जो गाट है वो भी तुम ने ही बांदी थी, हाँ, मैंने ही वो बांदी थी, किशोर यहां आया था, तुमने बात की उसे, कहा है वो, किशोर, किशोर, किशोर कहा है, अब मुझे विश्वास हो गया है, कि वो नहीं आने वाला, उससे आना होता तो आप तक वो आ चुका होता, ऐसा क्यों कह रही हो, उसके नहीं आने की कोई ना कोई वज़ा ज़रूर ह लेकिन तुम हिम्मत मत हारो वो एक ना एक दिन तुम्हें जरूर मिलेगा समझ गई अब चलो यहां से तुम चलो मैं आ रहा हूँ प्रवान आप नाराद मत हुए कि शोर की दढ़ा मैं बेइमान नहीं हूं मैं उससे प्यार करता हूं तांक्स था। हुष क्यूँ पूराइ ? वो, मैं? यह हम आपा दो दोजिए खित विए ? हुआ… यह वो? वो रादेने से अपल तलब यह रहा हुव वो प्रूख कर दो यहम अपूँ रहा? यह प्रूख भी उपूश भी यह रहुँ यहुआ ईया नंगोर यहां कैसे है पाई हेलो कवीता को अंदर ले जाओ क्यों क्या हुआ बात में पताता हूं क्या हुआ परिया कवीता चल चल अंदर चलते हैं यह हेलमेट पहनों पहनों यह क्या बात है तो जब इस लड़की की फोटो दिखा रहा था तब वहाँ उन कुंडों का एक मेंबर मौझूद था अंजाम क्या होता तु जानता है ना बहतर है तु छुपकर रहा है मैं तो कविता को ढूड़ते वे सबकों पर भटक रहा था उस दिन अगर मैं टाइम पर पहुंचा हो था तो अज मेरी यहालत ना होती तुम दोनों के भीच आखिर हुआ किया था उस दिन उसने फोन किया था ही कविता हाओ यू तुम जल्दी से आकर मुझे यहां से ले जाओ प्लीज वाट इन लोगों मुझसे कहा कि सिर्फ सगाई है ताट पॉसलिल कविता तुम जो कह रही हो यह नहीं हो सकता तुम तु मेरी बात ही नहीं सुन रहे हो किशोर ठीक है ठीक है बोलो कलकार्दी के अधिल में साधे दस बजे दिवा का मुहरत है उससे पहले तुम मुझे यहां से ले जाओ कविता यह मुम्किन नहीं है किशोर तुम मेरी बात समझ नहीं रहे हो मुझे कुछ नहीं सुना ओके आजाओ शादे ही करनी है ना कर लेंगे आजाओ हो यह एए चल बाइक से उतर इथरा तेरे में अकल है की नहीं उस लड़की को इंडिया से यहां बुलाकर तो खुद अमेरीका चला गया यह कैसा प्यार है तेरा है है लो तुछ से बात कर रहा हूं और तु इस भगमान को देख रहा है ने बहुत गलत किया वहिए रहा कर काम करना मेरा एंबीशन था जिस दिन उसका पून आया था उसी दिन मैंने जॉन किया सेम टींग उस वक्त मैं क्या करता रहां करीयर में क्या चुनू इस दरणजिश में था तो फैसला किया लव बाद में करियर पहले बात बन गई कविता के लिए तो मैं ही सई हूं उस वक मैंने प्यार को भुला दिया और यहीं मेरी सबसे बड़ी गलती थी प्यार को मैंने मजाग समझा लेकिन वो तो सच मुछ मेरे लिए यहां आ गई रियली जरा यह पकड़ना भाई यह देखिए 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 न प्रिशूल पर स्काफ यह मैंने कविता को दिया फर्स्ट गिप यह मेरे लिए बांधा है अब देखना भाईया मैं उसे ढूंड कर ही रहूंगा है वी सीन दिस गर किस को पूछेगा ले नारियल पानी भी थैंक यू भाईया कविता मुझे मिल तो जाएगी ना क्यों नहीं मिलेगी मैं हुना तिरे साथ हेल्प करने के लि कल से मेरे साथ रहे हम दोनों मिलकर ढूबने के थैंक यू भाईया कोई गल नहीं एक अंजान हिंदुस्तानी को आप मदद कर रहे हैं यूर रियल इंडियन रियल इंडियन के तेवर अब तक तुने देखे कहा है नोट वरी यह ले बाइक चला है पैसे है नो हाँ चल सबना ले पकड़ मेरे लिए गिफ्ट पता है कवी था रात भर ना मुझे बिल्कुल नहीं आई थोड़ा टेंशन में था वो क्या है ना तुम्हारे फ्यूचर के बारे में सोच रहा था उसका फ्यूचर या अपना जयता बोलमा चुपो जा कवीता सपोज अचानक समझ ल कर तुमसे आइंव सॉरी कहें तो तुम क्या करोगी हुक अबे अरे अहीं मिखा मेरी लाइफ में तुम ही मेरी प्रायोरिटी थे हैं तुम्हारी प्रायोरिडी स काम सब्सकेर नहीं किया है मेरे प्यार को भी अंगार किया है एक्शली और नहीं requirementsulla वह तषर सथ रिजन देखो नहीं आने के तुम्हारे पास रीजन्स बहुत हैं लेकिन आते तो एक ही रीजन होता प्यार तुम्हें मेरा प्यार एक बार भी याद नहीं है हाँ समझ गया समझ गया लेकिन अगर वो किशोर सपोज वो कभी नहीं आया तो तुम क्या करोगी कि उस दिन पानी में कूटते ही मैंने उसे खो दिया था अब किशोर आए या ना आए मुझे कोई फर्त नहीं पड़ता किशोर मेरे लिए जरूर आएगा ये भरोसा दिलाने वाले सिर्फ तुम थे लेकिन आज उस भरोसे को तुम खुद ही दोड़ने की कोशिश कर रहे हो कि ऐसा करने की वज़ा जाल सकते हूं देख रहा था वो भी मुझसे प्यार करती है इसका यकीन हो गया है मुझे और वो दिन तूर नहीं जब वो मुझसे अपने प्यार का इजहार करेगी और जिस दिन यह होगा उस दिन मेरी लाइफ सेट हो जाएगी तुन भाई आज तक गाउं में सिर्फ मैंने तेरी बात सुनी है अब यहां मेरी बाते तुझे सुननी बढ़ेंगी ऐसे लुक ना दे अरे ओ गनेश आ गए हम विदेश दिन में रोश्नी होती है रात में अंधेरा होता है मिल गया मिल ही गया गंगा पिस्टल गंगा मिलकर बहुत खुशी हुई नाखुश मैं नाखुश हुआ कोड़ वर्ड मैंने दिया और इससे तुम शेख हैंड कर रहे हो और वेटर लाता है लेकिन बिलतों ओनर लेता है मैं यह समझदार है चलो चलो फॉलो मी आओ मेरे अरे बेवकूफ इधर आ इधर ओ उस तरफ मैं सलीम भाई का राइट हैंड हो और यह टोपी मेरा लेफ हैंड है गंगा तुम्हें पता है हम यहां किस काम से आया हैं तुम पैसो के बिल्कुल चिंता मत करो वो दोनों किसी भी कीमत पर चाहिए जब आपने सलीम भाई को काम सौपा तो आपका काम हो गया समझो सब कि इस पूरे एरिये का डौन अपना सलीम भाई है वो कुछ भी करें उसे कोई भी सवाल नहीं करता अगर भूल से किसी ने सवाल कर लिया तो वो बच नहीं पार जैसे समुद्र में वेल मचली छोटी मचली को खाती है वैसे ही सलीम भाई अपने दुश्मनों को खा जाते है कर दें आपने वेल में आपने अपने बोला दिरेको तू मार मेरको आपने का मेमरी बोलता है तूने तू बार मेरेको मारने की कुशिश की हां तूनों बार लेकिन अपने को मारने ही पाया हुआ इसके सामने कड़ा है विरिया मार बिल्कुल सही आदमी के पास आएं हम लोग अब हमें हमारी कविता मिल जाएगी मेरा प्लाइन काम्याब हुआ जीजा जी को फोन करके बता दू हाँ प्रण फोटो दे दू हाँ तुम लोगों को यह लड़की मंगता है यह कुछ और भी इसको भगाने वाला भी चाहिए दोनों मिल जाएंगे दंगा हाँ भाई यह बटले यह रूप वह दोनों मिल जाएंगे यह बोलकर यह दोनों कहां जाएंगे मेरी बात ध्यान से सुनो हमारे भाई दुबई जा रहे हैं उनको आने में एक हप्ता लगेगा तो इसलिए यह डिल मैं करूंगा तुम जाकर वो खेल खेलो कौंसा कबड़ी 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 खेलो हम दोनों तुझे कबड़ी प्लेयर नजर आ रहे हैं क्या इंडिया से हम जूनियर के लिए नहीं आए जाके अपने बास को बोल ए लंभू भाई तु तो इंडिया जाएगा लेकिन यह टिंगू का डाउट है क्यों है तुमझे क्या समझता है गंगा पिस्टल गंगा ज्यादा बोला तो ठोक डालूँगा इधर है यूस से कॉल था मुझे तीन अब वो नहीं मिली तो मैं कुछ नहीं का सब्सक्राइब अब यह तो पूरा ठकान लग रहा यार अच्छा बता कभी ता अगर तुशे नहीं मिली तो अगर मिल गई तो तेरे गाल पे दस थपड़ लगाएगी वो मुझ से इतना नाराज है लेकिन प्यार मुझ से ही करते करेगी वो बस मेरे लिए ही बनी है मुझे माप ज़रूर करेगी है कि अब तेरी क्या बख्वास करता है तु प्यार करता है तुस्से अरे तु तो भागया था बखोड़े कभी आशिक नहीं होते तु तो एक नबाद धोके बाज है तुश पर भरोसा करके कभी ता यहां आ आज मैं तुझे सारी सच्चाए बताऊंगा और वो यह है कि कविता यहां आई हुई है और वो अभी तक तेरा इंतजार कर रही है और इस गनेश के पास यह तेरी कविता अरे से रूको ने तो सारा भंड़ फोड़ देगा यहां फरक बढ़ता है जो बोलना है बोलने दे स तुझ जानता है मैंने उसे चुपा कर रखा है और तुझसे मिलने नहीं दूगा विकाद आई लवार उससे मुझे कोई अलग नहीं कर रहता है चुझ पड़ो मुझे तक यह तुझे साप सूंगा है क्या बोलना है यह बोल क्यों नहीं रहा है क्योंकि उसे चड़ गई है मतलब इसने कुछ नहीं सुना यह हो क्या रहा है इतनी देर से लाउट्सपेकर की तरह चिला रहा हूं उसे सुनना चाहिए ना यार मैं सच्छा आशिक हूं इसे मुझसे डरना चाहिए तु तीन दिन रुके क्या कर यहां आया था यह तो तो नहीं हूं और उसके लिए कोई सही नहीं है बिल्कुल सही है वादा करता हूं सबसे सिर्फ मेरा ही प्यार जीतेगा अब हम दोनों के बीच कोई नहीं आपाएं तुम लोग काम करने ही आए या सिर्फ काने काम ही तो कर रहे हैं तुम लोग कभी नहीं सुधर सकते हो लगी सैंट कि संब के थेal डीड तुटीक एडॉंगे के उने योनगा गरणाम नहींगा ग walking हेलोह और विकली अज्य वेडआ है और कौने कौन और कौने बलीए प्राल करने आद लगर साहर है I am Voyalins Kumar. I am so dangerous. You know why? Because I am so emotional. I don't like masks. I love my friends. Yeah, give me some respect. You are at the right time. Time pass, let's do it. Give me some respect, boy. Do you need respect? This is your respect. Okay, you sir, son. He called the catering owner and said to the food. Son, he gave me 100 rupees. Why? You are dangerous, right? You are wrong. I am so emotional. I love my friends. Hey, how are you here? Thanks. Thanks? Who is it? If you don't live in my life, you might not be alive. Hello, who are you? What? I'm sure you arrived in the house. How are you having them? What? Happy birthday. Happy birthday. Tell you many years ago. The late of the day. Hey, you saw this man. Where did he know that? Hey, you saw this man? Hey, you saw this man? Where did he know that? Come on. Where did he know that? How did he know that? Where did he know that? बार्शुराम भाई वो लड़की मुझे मिल गई है और साथ में वो लड़का भी मिल गया है मैंने दोनों को पकड़ के रखा है तुम जल्दी आ जाओ पेस्टल गंगा यह फोड़ो कहा से मिली तुझे कौन है कौन तू हमें के दूढ रहे है तू तू गया काम से तू जानत कुन सबस्टा थेई तू हमें तू प्रवान काम दूखता थेट है तू तू हमें तू है? पर टो कान धो. कवीता थोड़ा संभल कर रहना अकी लैसे निजोंड है तुम्हारे होते हुवे मुझे कोई ले जा सकता है क्या को पता है क्या बुली वह बुलीrios तुम्हारे होवे मुझे काहन ले जा सकता है तुझे क्या बता है वह ऐसी बाते करती है लगता है उसके दिल में भी कुछ है हाँ हाँ सारी रात वो यहां इस कंधे पर सर रख कर सोई पता है यह एह सासी कुछ और था लेकिन उस सलीम के लड़कों ने खेल खराब कर दिया बताने कहां से टपक पड़े तुम लोग एक बा है उसकी वज़ा सिर्फ कविता है वो सब ठीक है सलीम भाई का क्या होगा उस लड़की के लिए उनसे दुश्मनी मुल लेगा यह लेगा पंगा लेगा ताकत दिखाने के लिए नहीं प्यार की हिपासत करने के लिए लाइव माई फ्रेंड गनेश गविता की कंप्लेंट ल क्या करने जा रहा है सब वन मिनिट सब्सक्राइब अवर्शिया की सेकंड गवर्वर्मेंट वो बड़ा माफिया है तू यहां पर कंप्लेंट करेंगा उसे पता चल जाएगा फिर हम दोनों गये समझ गया ना स्याता सूच माच चल जड़ी सौरी बोलो और निकल वो मेरा दोस लेकर आ जाएगा तू चल ना नजीम इसका पास्पोर्ट ले ना तुम पागल हो गया हूं चानते हो इनका फोटो कहां लगा है पुलिस स्टेशन में मोस्ट वॉंटेड की लिस्ट में है मतलब मलेशिया में क्राइम कर रहे हैं ना और आप उनका साथ दे रहें यह इस आदमी के बारे में मुझे जाने की कोई खौईश नहीं है यह दो मेरी खुश किसमती है अंकल अच्छा हुआ वह मुझे कभी नहीं मिले मेरी बात तो सुन आप यह आदमी जो एक क्रिमिनल है उसके बारे में जानने की मुझे कोई दिल्चस्पी नहीं है और ना ही मेरा की तरह कमाने के लिए मलेशे आयोए थे इनकी सबसे बड़े गलती ये थी कि ये हर किसी पर भरोसा करते थे और इसी भरोसे के बल्भूते पर ये सलीम भाई के साथ मिलकर काम करने लगे सलीम भाई के सारे आदमियों की जानकारी यहां के पुलिस के पास थी इसलिए सलीम कि पत्टी पान कर सलीम भाई अपने काले धंदो को अंजाम दे तरह यह बात अगर मैं गणेश को बताऊंगा तो वो बिना सोचे समझे सलीम से उलच जाएगा जो कि मैं नहीं चाहता हूं और क्या को हूं मेरा दोस्त क्रिमिनल नहीं है वह हालात का शिकार है पाए तुमारे बद्धे पर एंपी गिफ्ट है क्या गेफ्ट है बता जैक मतलब तुमारे प्यार में कव र कजांब दिद्धे वा कर दिया कूं प्यार क्वार के लोगो और यार की वा थे हंदी और अगर कविता को पता चलिया तो वो मुझसे नफुलत करने लगी तूने तो पूरा खेली भीगाड दिया चला आम आम जो इमोशनल मैंने जो किया दोस्त के लिए कि I love my friends अरे वो इसने घुस्से में क्यों गया कि जोर की तो तो प्रून मैं क्यों युलको कि एंडरा रिता में सबए लग स्पूशा है? नगर भीगार तो बाल मैं को झाँ तो वो मेड़ी कृट HUia अर सफवान वेवर इवका इल वी कृट यू जल छोड़ दे इसे कहा ना छोड़ अब ता मैं तेरे पास हूँ में ए भाई उठीगा ना हुद इससे ते पत्रोका है क्या प्रश्यिय क्यार उठका आर पर फिर आवड़ों झाले जगाओ आरे जबूड़ों आरे जड़ों बनाए वो इतनी बदमाशिया करते हैं भी क्या बता हूं गदेश गदेश सुनो जिल्दिया गदेश गदेश अठो गदेश तुम्हें कुछ नहीं होगा गदेश कुछ नहीं होगा किसने किया यह हलो देनेश अब केसे हूँ पर तुम्हें हुआ क्या था अरे क्या बताओं जबसे मैं आया हूं कुछ ना कुछ गदबड चली नहीं रही है लेकिन अबम लगता है थोड़ा ठीक हो गभी खम्बे से ट्करा नहीं तो चप्प आइसमे की अव्ड़ों क्या और मुझे ज्यादा दर्द नहीं देखे अब प्रेंडा अब अब तो मान गई ना आउ याई लूब माइफ रेंड्ट्रेंड्स हुआ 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 है गरेश इसका इस एक लड़की कि फिक्र करती है तो उसे प्यार कहते है यहां के लड़की तुसे प्यार करती है फिर कि शार से नहीं मैं बहु उनसे मिलना यहां बहुदा पढ़ी है वो परेशन मत आप आप कोई प्रॉफ्लम नहीं है तु यहां क्यों जो आगी तेरा आना ठीक नहीं है सब्सक्राइब वो इतना क्लोस फ्रेंड है कि जब तुम जूस बना रहे थी तो उससे मिलने वो बाहर चला गया तुम अमेरिका चला जा जा इसे चल्दी ले जा वरना वो लोग इसे मार देंगे तुम सब जाओ यहां से मैं संबाल लोगा वो तो शुरू से है वही उसके लिए सब कुछ है तुम तो बहुत बात में उसके जिंदगे में आई यू आ लेट तुम क्लोस हो तो ठीक है लेकिन वो तुम से जादा क्लोस है ऊसे क्लोस फ्रेंड का नाम ने जानना चाहोगी उसका नाम है करन sorry Kishon यहां क्या कर रहे हो वो कि मेरा दिमाग चाट किया कि शोर गनेश प्रोस्पेंट आरे नहीं वो तो तुम लोग यहां पर क्या कर रहे हो और तुम्हें चोट लगी है ना तुम बाहर क्यों आए कोई बात नहीं चलो यहां बेकार उसके लिए अपनी जान क्यों का हुआ रहा है इससे बहतर है तु यहां से चला जा यह बिल्कुल सही कह रहा है मेरे दोस्त तुछ से बिछड़ते हुए मुझे बहुत दुख हो रहा है तुछ से जादा इसे हो रहा है कवीता के मिलते ही मैं तुझे फोन कर दू कवीता तुम्हारी है तो तुम्हें जरूर मिलेगी यहां सुनो ने सर अनॉंस्मेंट हो गई चलो आजाओ पॉस्ट टाइम मेरे सारे फ्रेंड्स अपना फर्द निभाने में लगे हुए है लगता है इस बार मेरा सच में कुछ भला होने बाला है भाया आगी है बोल भाई कोई बात नहीं कोई बात नहीं मैं ढूड़ने तो कवीता को आया था लेकिन मुझे पर जान लुटाने वाला मुझे भाई मिल गया है था नहीं था इंक्यू बेरिमाच कोई बात नहीं दा इस ओके जलता हो भी यह संबलकर पासपोर्ट ना था में रखा है ना है ना भी रखेंट भाया, आप चाहे लाइट में कुछ भी करना, बगर प्यार मद करना, भाय. भाय, प्रॉब्लम सौल हो गई, आप तो खुझे न, चल पार्टी करते हैं. ए, इसको दर अंदर कुझ आने दे. वो गया, चल चलते हैं. एकस्कलिटर ते पॉँच ले दे. पॉँच गया, अब चले, यार ऊपर पॉँचने दे. पॉँच गया, अब चले गया, फ्लाइट तो उड़ने दे. अरे यार. क्या हुआ, तेरे को किसने मारा? वो लड़का हमारे आद्मियों को पहले भी मार चुका है. उसकी फोटो मॉमाइल में है. सर जी, इससे आपको बहुत खत्रा है. तेरा नमबर इसके बाद है, बेटा. और कर काम चुरी है. तो इस चिर्कुट ने अपन के आद्मियों का मारा? तुम लोगों को वो लड़की मिल जाएगी. लेकिन, उसके बाद, मैं इससे यहां से जिन्दा नहीं जाने दूँगा. या ना मेरे उसका? गरनेश, गरनेश. गरनेश. याद रहे, उसे किसी भी हाल में पढ़ाना है. मुझे पता है, तुम कर सकता है. याद पागल फूल लेकर आया है. मुझे बहुत ड़ लग रहा है. तुम जल्दी आजाओ, फ्लीज. मुझे पागल बोल रही है. उस पागल को भागा दिया. अब दर्वाजा खूलो. तांक गॉट. आजाओ अंदर. तुम इतनी जल्दी कैसे आ गए? आब बैठो. तुम क्या लोगे? अहिम्मत मिलेगी. ऐसे मत देखो, मुझे कुछ-कुछ होता है. कहना क्या चाहते हो? कैसे बोलू, कुछ जरूरी बात है. तुम बोलो ना. तुम इतनी नजदीक आ जाती हो, तो बोलती बंद हो जाती है. मुझे दुड़ा सा टाइम चाहिए. ओ, टाइम. लिलो. बताना तुम पड़ी गई. बिना बता एक काम कैसे होगा. अरे यार, मैं इतना डर क्यू रहा हूँ? इतना टाइम काफी होगा? और तुम इतने टेंशन में क्यो हो? हाँ, क्या हुआ? तम कुछ कहना चाहा रहे थे ना? जो कहना है, जल्दी कहो. क्योंकि मुझे शॉपिंग करने जाना है. गनेश, कहीं वो पागल आदमी तुम तो नहीं थे ना? भस गया. ए गनेश, तुशे समझ में नहीं आ रहा है क्या? ऐसे घब रहेगा, तो गुथिशे आई लव यू नहीं, आई हेट यू बोलेगी. इसलिए नो डाइलोग, अनले दिस. बात बन रही है, हावा करुख बदल रहा है. यहां तक प्यान की खुश्वा रही है. उसने अपने दिल के दर्माजे खोल दिये, बस आई लव यू का बेल बजाना भाकी है. यह सही कह रहा है, तुम दुनों के बिच जो काटा था, उसे निकाल भेका है. अब कभी वेट्स कानी, अच्छा, फुल फुल फॉर्म, कभी ताव वेट्स करणीश. ठीक है, कमाल का टेकोरेशन करेंगे, तुम दाम से शादी करेंगे, सब जगे फटाके होंगे, और बहुत साथी दारू होगे, और बहुत मसाएगा, मलेशिया वाले तुम्हारी शादी देखते रह जाएंगे, एक खास बात है, फैनेंसर कुमार को बलाना पड़ेगा, मस् से भारी पड़ता है, क्या या, डुपलिकेट माल लेकर आया है, क्या बात है, दोस्तों, और जोए कर रहे हो तुम लोग, यह अच्छी बात नहीं है, तुम दोगा ने मेरे साथ सही नहीं किया, कांफर्म, इसे सब पता चल गया है, इसलिए दो वापस है, क्या बात है भाईया, सिर्फ दस दिनों की पहचान में आप मेरे लिए, और मेरे प्यार के लिए आप जान देने को तही अरो गए थे, लेकिन मैं क्या कर रहा था भाईया, अपने प्यार से दूर जा रहा था, त हाई, हम ये, तो वापस कैसे, हम आया था मतलकों, तुम लोग दोस्त हो गया, तो अ तुम्हें पता है कि कवीथा कहा है ए गनेश है पता मेरी कवीथा का है कि अधूर कि आत्मा जुटा पता है कि नहीं कि यह चला तुझे चामना है कवीथा कहा है सब ने मिलकर मुझे थोखा दिया है अपनी कवीता को ढूर निकालूँगा मिल गई कवीता तेरी वज़े से वो यहां आई थी ना और तेरी वज़े से उसने सूसाइट कर लिया मैरे उसे बचाने की बहुत कुछ थी लेकिन बचा नहीं पार अब क्या जोने यार प्यार में थोखा खाकर एक लड़की ने खुदकुशी कर ली है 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 मैं लिए ओो खाओ ये, क्या खा में वार रखुशी कर लूब काम्ईन मैं लूपाँ वाण कर दो क्या है मैं Dogs से बचल मैं जो भी ए बचल कि अज़िए टो कि अपयों पर फॉस्त ताइम से रियक्टिंग मुझे पसंद आई अपने प्यार को बचाने के लिए उसके फ्यार कोई मार डाला जैंग और मुहबबत में सब जायाज है शाबाश आई लाव माई फ्रेंद्स कम आउन हम जब सलिबरेट करेंगे तू क्या लेगा अब है उपर क्या देख रहा है कि हमारा ज्यादे दे रुपना रिसका मेरे घर चलो जो शॉक ट्रिट्मेंट दिया ना सोना की फ्लाइट पकड़के निकल लेगा और कभी वापस नहीं आयों हुआ है था था है हुआ है दो एक किषर ऐक किषर ऐक किषोर एक किषूर ऐक किषोर आखोल जाते है पर आंजर है ते निंजर मतले मुसे बहुत बड़ी गलती हो गए मुझे अंदज आप ही नहीं था कि वा यह सब दोक्तर नेका तु परेशान मतो चला गनेश, पानी गनेश, गनेश, हॉस्पिटल वाली कह रहे हैं, और पैसे भरने पड़ेंगे, मेरे पास कुछ नहीं है, तुम लोगी बंदोबस करो, इतने बड़े अमांट को हम बंदोबस कैसे करेंगे, अंकल तो जो पैसे दिये थे हम भर चुके हैं, क्यों न हम लोग कुम कुमार नम का कोई है ही नहीं, वो सारे पैसे मेरे थे, अगर तुम्हें सच बताता, तो कोई मेहनत नहीं करता, सबको काम चुरी आलस की दत बढ़ जाती है, कुमार मैं ही हूँ, यह सच है, कविता, तुम्हारे मिलने के बाद मेरी जिन्दगी बदल गई है, मुझे कोई होश नहीं है, तुम्हारे बिना कैसे जी पाऊँगा, मुझे खुद नहीं पता, इसलिए आज एक बाद पूछ रहा हूँ, विल्यो मेरी मी? अरे भाई, ऐसा क्यों किया? उससे जुदा होकर जेने का, अब कोई मतलब नहीं है भाई है. अगर तुने सच्चा प्यार किया था, तो फिर धोगा क्यों लिया? पहले तेरा प्यार कहां चला गया था? हां? चल तू उससे प्यार करता है, ठीक है. लेकिन तूने उससे पुछा कि वो अभी तुसे प्यार करती है? मैंने अपने प्यार को पाने के लिए छूट बोलने का फैसला किया. और तुझे तेरा प्यार नहीं मिलेगा, तो तुने सुसेट का फैसला किया. तुम उससे भी बड़ा आशी कही है. अब तुझे मैं एक सच बता हूँ. कविता अभी भी जिन्दा है. वो मेरे पास है. एंड यू अर लेट. वो मेरे दिल में रहती है. मैंने उसे प्रपोस भी कर दिया है. पर तु मेरे बीच में है. अब अगर तु वापस अमरीका चला जाता है, तो यहाँ पर कोई दुखी नहीं रहेगा. देखा जाया है, तो कविता मुसे ज्यादा अटैश्ट है. Everything is fair in love and war, भाई. प्यार में जूट बोलना गलत नहीं है और उसके लिए किसी को धोका देना भी गलत नहीं है. So, कविता मेरी है. ऐसे क्या घुर रहा है? हाँ? मुझे मारना चाहता है? मैं भी यहीं चाहता हूँ. अच्छा चल, बता मैं क्या करूँ? अच्छा चाहता है. कि शोर है वो आ गया है कि अई स्वेर कि अब कि अब अरे तू पागल है क्या? लड़की को छोड़के यहां क्या कर रहा है? प्रायस्चित प्रायस्चित? वो क्यो बई? उसने सच्चा प्यारतो किशुर से ही किया था मैं तो ऐसे बीच में आया अब मैंने दोनों को मिलवा दिया फिर तू क्या करेगा? प्यार का मतलब हर बार जीतना नहीं होता, कभी कबार हार का भी मज़ा चखना चाहिए अरे कविता तुम, कैसी हो? I'm sorry कवीता, मुझे तुम्हें छोड़ कल जाना ही नहीं चाहिए था, तुम्हारे साथ ही रहना चाहिए था सच बताओ तो, मैं एक नंबर का आइडिया ढूँए, क्योंकि मैं तुम्हारे प्यार को समझे नहीं पाया I'm sorry कविता, I'm sorry मैं ये तो नहीं जाता कि तु मुझसे अब भी प्यार करती होगी ने, लेकिन एट लिस्ट कुछ तो कहो, गालिया दो, खोसो मुझे, तुम्हारी फिलिंग को समझ तो पाऊंगा मैं, उस दिन मैंने सोचा लव या करियर, तु मैंने अपने करियर को चुना, और जब कवी था, तुम्हारे बगहर जीने की बात आई, तु मैंने जिन्दीगी के जगब मत को चुन लिया, लेकिन अब तै कर लिया है, जिन्दीगी भर तुम्हारा साथ निभाऊंगा, खुशी-खुशी साथ रहेंगे, क्या हुआ, कुछ कहोगी नहीं, ओके, तो फिर हम लोग तुरंट शादी कर लेते हैं, दोनों यूएस चले जाएंगे, हमारे बिच कोई नहीं आएका, कोई भी नहीं आएका, ओके? किशोर, क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछूँगा? के लोगता है, गनेश को भी उसके बाप के पास पहुंचाना पड़ेगा, यह तुम क्या कह रहा हो, तुमने, तुमने मेरे दोस्त को मार दिया? मामा जी, आप बेकरमत कीजी, आपको कुछ नहीं होगा, गनेश, अंकल, अंकल, क्या हो इन्हें? वो सलीम गुंटा है न, वो अप्रादियों के साथ आ है था, उसी नहीं यह सब लिया, गनेश, अंकल को कुछ नहीं होना चाहिए, पेटा, तेरे पिताजी तुछ से बहुत प्यार का बात चुड़ी, चुप चाप मेरी बात सुनू, तेरे पिताजी गुनेगार नहीं थे, बग्यास में गुनेगार तो वो सलीम भाई है, जिससे तेरे पिताजी ने कर ला दिया था, भाई, थोड़ी और महलत दो भाई, मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा भाई, प्लीज, ये सब तुम मुझे क्यों सुना रहे बे, भाई, तेरी बातों से मुझे कोई लेना देना नहीं, कांजे कर दो अवसे झाँ गौने कर दो दॉशे गो सो भाई कि एप घप जागाओ, वे रिखवा जे रहाओ, जागाओ, जागाओ, जागाओ! झागाओ! फदोटे जागाओ, जागाओ! उड़ा हाओ उड़ा हाओ कईाना जो फड़ा हगो अ ए खो फड़ा उन्ट इओ कर दो कर दो जय हुआए 파ट झाल झाल क्षिं कर जैंग कर सिए कम उन सोरीथिं सोरी चर्लोरी है सोरीः चर्लोरी कर दाल हृग ह हृट हृग आई हृग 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 प्रोफ प्रोफ प्रेजू जूब जूब में जूब जूब करें जूब सीटे आप मैं ड़ियू इसे मूं के उलटका रखा है खुशी का दिन है तो खुशी से काम कर चल फूल ले किया सब तेयार आने पंडी जी मुझरत में ज्यादा टाइम नहीं है ए टिंगो इधर आ ए जल्दी से जा और मेरे लिएक मस्त खुर्ता ले क्या हां गनेश कविता के शादी कि शोर से नहीं होनी चाहिए तुझ से होनी च जाया लेकिन वह नहीं माना तुझ जाया गया नहीं है सपना कितनी देर होगी और यह तुम क्या पैन कराई हो आज तुम्हारी शादी है साड़े दस बज़े का मुहूर्त है थर्स्टे तुम्हारा फेवरेट डे देखो जैसा तुम चाहती थी वैसा ही हो रहा है कि शोर से तुम्हारी शादी हो रही है हां इसे तैयार करूं कवीता वो टीका लेफ्ट में लगाना चलो जदिया अच्छा भाई तो तो यहां बैठा है अच्छा यह टीका लग ले नजर नहीं लगेगी भाई आप तो बहुत बड़े सेल्फिश निकले क्या सेल्फिश आपके सेल्फिश होने के कारण ही आज कवीता से मेरी शादी हो रही है लेकिन भाईया कवीता अब मुझसे प्यार नहीं करती किशोर क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछू हाँ पूछो न तुमने मुझे जिन्दकी के उस मोड पर लाकर खड़ा कर दिया है जा मुझे नहीं पता कि मैं क्या करूँ कि मुझे यहां अकेले छोड़ जाने वाला एक किशोर था और वहीं किशोर आज मुझ पर अपनी जान चड़कता है अब मैं किस पर विश्वास करो इस किशोर के करो कवीता मैं पूरी तरह बदल गया हूं मैं भी पूरी तरह बदल गए हूं किशोर मैंने कवीता को हमेशा हमेशा के लिए खो दिया लेकिन एक बात मैं माता हूं मुझ मैं सिर्फ प्यार के लिए जान देने की हिम्मत है लेकिन जंदेगी भर उस प्यार की हिफाज़त करने की हिम्मत सिर्फ आप में है भाईया कवीता हमेशा खुश रहे इसलिए आपका उस साथ रहना जरूरी है is it possible no you're right कविता मेरे लिए सही है 100% सही है लेकिन कविता के लिए आप 100% सही हो yes I love this friend आप कविता से शादी करेंगे बोलिये अरे इतना क्या सोच रहे है बोलो ना कोई फाइदा नहीं चुप रने से बोल दे पुलो गनेश तुमने लेटर में लिखा था कि तुम मेरे बिना जी नहीं सकते और अपकर मैं तुमसे कहूं कि मैं तुम्हारे बिना जी नहीं सकती तो बाइया बाइया कुछ लोग हत्यार लेकर आ रहे हैं भाइया हमें बच्चा लीजी वाइया छुदूद मीख़न आ, यू गरीजी वाइया। झालो रहे पैए रहे रहे हैं एक दो यूदू, रावची जूढू रहे हैं भी खाया।